हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ज़बरदस्त का अपडेट देने वाला हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि गुवाहाटी में कुछ ऐसा केस हुआ था कि ईसीजी और इको के पॉइंट में Remedical में विदाउट चेक किए कुछ लोगों को आउट कर दिया गया था, जिसमें जिसका कि केस हाई कोर्ट में चल रहा था। तो दोस्तों, मैंने आपको टेलीग्राम में अपडेट दे दिया है कि गुवाहाटी में जो लोग भी ईसीजी एंड इको में आउट हुए थे बिना Remedical हुए, वो लोगों का Remedical फिर से होगा। हाई कोर्ट का ऑर्डर है, शायद वो लोग केस जीत गए हैं। तो दोस्तों, लगभग जो है फोर्टी प्लस लड़कों ने सुप्री जो है हाई हाई कोर्ट में केस किया था, जिसकी की सुनवाई चल रही थी। तो बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे थे कि इसका क्या Result हुआ, इकतीस तारीख को जो है हियरिंग था। तो दोस्तों, मैं आपको इसमें विथ प्रूफ दिखाने वाला हूँ, इसमें कोई भी फेक वाली बात नहीं है और मैं आपको मन ग्रंथ बात नहीं बताऊँगा। इसमें जो भी दूंगा मैं आपको विथ प्रूफ दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं जो है सेंड भी कर दूँगा कुछ देर के बाद जब वीडियो अपलोड हो जाएगा यूट्यूब पर तो, और आप लोग भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि लगभग फोर्टी प्लस लड़कों ने केस किया था। अब देखो Result आपका किसके वजह से अटका पड़ा है ये तो किसी को भी नहीं पता है, लेकिन हाँ, एक ये भी जो था बीच में ये मुद्दा उठा था कि शायद इसके वजह से हमारा जो Enrollment है वो डिले है और Result डिले है। तो उसका तो हमें जो है रियल का रीज़न नहीं पता है, लेकिन जो भी वजह हो दोस्तों, फाइनली मैं आपको ये वाला अपडेट देने वाला हूँ कि जो फोर्टी लड़के थे उसमें से कुछ लोगों का जो केस था वो लोगों का एक्सेप्ट नहीं किया गया है कोई कोई पॉइंट में, जैसे कि कुछ लोगों का इको का पॉइंट था और ईसीजी वाले को का फिर से Remedical होगा, हाई कोर्ट में हियरिंग हुआ, उसके बाद वो लोग फाइनली केस जीत गए हैं। तो दोस्तों, इससे आपका Enrollment जल्दी आएगा कि नहीं आएगा ये तो मुझे नहीं पता, ये CSB को ही पता होगा और किसी को भी नहीं पता है। बाकी जो सोर्स वाले बंदे हैं उससे आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको इसमें जो है जो विथ प्रूफ दिखा देता हूं कि जो भी इसमें जो हाई कोर्ट के द्वारा हियरिंग के बाद जो भी नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है तो मेरे पास आया है। और मैं आपको इससे पहले एक अपडेट भी दिया था, एक लड़के का मैं आपको कॉल रिकॉर्डिंग भी सुना था सुनाया था, वो वाला वीडियो नहीं देखे हो तो अगर आपको लग रहा है कि वो लोग केस नहीं किए थे तो मैंने आपको वो वाला कॉल रिकॉर्डिंग सुनाया था और उसमें मैंने वीडियो भी बनाया था, आप जाके वो वाला वीडियो देख सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भी फॉरवर्ड कर दूंगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैंने अपने चैनल का नाम चेंज कर लिया है। मेरा पहले EducationInfos था, तो मैं सोचा कि क्यों ना इसको डिफेंस इन्फोस कर लिया जाए, क्योंकि दोस्तों मैं जो ज, हा, सारा वीडियो जो भी बनाता हूँ सारा डिफेंस रिलेटेड होता है, Airforce, navy, NDA, coast guard और आपका एसएससी, जीडी, ये सबसे रिलेटेड होता है और जॉब से रिलेटेड होता है। तो इसीलिए मैंने अपने चैनल का नाम डिफेंस इन्फोस कर दिया। आपको दोस्तों कैसा लगा और ये वाला लोगो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, हम आते हैं अब मुद्दे पे। चलो सबसे पहले दोस्तों हम आपको वो वाला जो इमेज है वो दिखा देते हैं, उसके बाद आपको ट्रस्ट हो जाएगा। उसके बाद मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भी फॉरवर्ड कर दूंगा, आप आराम से वो गूगल ट्रांसलेटर का यूज़ करके आप जो है पढ़ सकते हैं, उसका हिंदी मीनिंग निकाल के आप एकदम संतुष्टि पा सकते हैं कि हाँ ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ है। मैं इसमें कुछ भी अपने से ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको वो वाला इमेज दिखा देता हूँ।
आई थिंक दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो है इमेज दिख रहा होगा। और सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूँ कि देखो दोस्तों, ये जो इमेज है ये क्रिएट किया हुआ इमेज नहीं है, ये कोई फेक इमेज भी नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर आपका सिंबल से आपको पता चल रहा होगा, ये कोई भी फेक नहीं है, कैंडिडेट के द्वारा भेजा गया है। तो दोस्तों आप जो है इस पर मान लो कि मैं आपको इसमें जो भी चीज़ बता रहा हूँ, फिर आप कमेंट मत करना कि ये फेक है ऐसा वैसा। दोस्तों ये बिल्कुल रियल है, ये कैंडिडेट के द्वारा भेजा गया है। तो मैं आपको विथ प्रूफ यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप एक एक लाइन यहाँ से पढ़ो कि present writ petition have been filed seeking direction to the respond or to re examination and re conduct re medical test of. देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि री एग्जामिनेशन और re conduct medical test of petitioner, जो भी लोग कोर्ट में CASE किए थे उनका फिर से री मेडिकल होना है। और यहाँ पे आप आगे पढ़ो कि यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि जो भी लड़के, जो भी ये पिटिशनर है, जो भी को CASE फाइल किए थे, have been declare medically unfit for the post of airman in Indian Air Force vide separate medical unfitness candidate certificate issue by appeal medical board on the basis of ECG abnormalities. तो दोस्तों यहाँ पे जो है बोल्डली यहाँ पे लिखा गया है कि जो भी पिटिशनर है उसको अनफिट कर दिया गया था और फाइनली उनका फिर से रीमेडिकल होगा और री एग्जामिन उन्हें किया जाएगा और उसके बाद अगर वो फिट होते हैं तो फिर से उनको फिट कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप पूरा पढ़ सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों देख लो कि जो दो पॉइंट बना था ईसीजी और इको टेस्ट में, ज़्यादातर लड़के जो है बिना रीमेडिकल किए हुए अनफिट कर दिया गया था। तो दोस्तों मेरे को जहाँ तक लगता है कि अगले बार से ऐसा कुछ सुनने को नहीं मिलेगा और अगर इस बार ऐसा हुआ तो दोस्तों अच्छा ही है। एक बार जो है Airforce का भी आँख खुल गया कि अगले बार से ऐसा जो गलती है वो फिर से रिपीट नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है पूरा दिया हुआ है कि today's mister Vikant N Goyal learned learned counsel for the respondents on instruction state that the fresh ECG of petitioner, जो लोग भी CASE फाइल किए थे उनका फिर से कंडक्ट किया जाना है। यहाँ पे आप जो है बोल्डली मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, conduct by review medical board on the same vide evaluated by the medical specialist, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इसका जो जो भी ये निकलता है कि दोस्तों इन इन सभी का 40 प्लस में से दोस्तों सभी जो है सभी का ऐसा ऑर्डर नहीं मिला है, लेकिन जो है कुछ कुछ पॉइंट को छोड़ दिया जाए तो लगभग जितने भी लड़के ईसीजी में थे उनका फिर से रीमेडिकल होगा और इको के वाले भी, इको वाले भी कुछ बंदे जो थे वो मतलब कि उनका जो है रीमेडिकल होगा। और भी कुछ पॉइंट बना था जिनको जिन जो कि CASE फाइल किए थे तो उनका जो CASE है वो रिजेक्ट कर दिया गया है, वो लोग नहीं जीत पाए हैं। तो फाइनली दोस्तों जो दो थे इको वाले और ईसीजी वाले, उनका फिर से रीमेडिकल होगा। तो दोस्तों अगर आपका भी रीमेडिकल होना है तो आप सबों को ढेरों कॉन्ग्रेचुलेसन और मैं एक लड़के को जानता हूँ जो कि इसमें ईसीजी में आउट हुआ था, मैं आपको जिसका कॉल रिकॉर्डिंग सुनाया था। 19 को हम लोगों का गुवाहाटी में फ़ेज़ टू था। तो दोस्तों आप वो वाला वीडियो ज़रूर जाके देखना, ये कमेंट मत करना कि ये फेक है। अब देखो इससे ज़रूरी नहीं है कि आपका जो Result है या फिर Enrollment है इसकी वजह से डिले हो रहा होगा, लेकिन मे भी हो सकता है कि ये भी एक रीज़न होगा बीच में जैसे कि मुद्दा उठा था। तो दोस्तों फाइनली भी मेरे को यही करंट अपडेट देना था आपको। आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आप फिर पूरा इसको अच्छे तरह से पढ़ लेना, ठीक है। मैं अपने टेलीग्राम चैनल में ज़रूर इसको फॉरवर्ड कर दूंगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आगे बार से ऐसा कुछ भी ना हो Airforce में और फ्री एंड फेयर एग्ज़ाम हो। आपको पता है कि एग्ज़ाम में भी इस बार बहुत सारा चीज़ सामने निकल के आया था। तो दोस्तों ये जो भी नॉर्मल जो भी कैंडिडेट हैं, जो भी जो है वीक फैमिली से आते हैं, उनके लिए ये बहुत दोस्तों बड़ा नुकसान है अगर ऐसा जो है चीटिंग वगैरह होता है। और अभी तो दोस्तों कल और आजकल के ही न्यूज़ में आया था कि जी जेई मेंस में भी सीबीआई का छापा पड़ा है। तो दोस्तों हर एग्ज़ाम जो है कोई भी अभी सेफ नहीं बचा है, हर एक में यही सब हो रहा है। तो दोस्तों मैं अपील करता हूं कि ऐसा ना हो और फ्री एंड फेयर मैनर से एग्ज़ाम कराया जाए। तो दोस्तों आप हर उन कैंडिडेट तक इसको, इस मैसेज को पहुंचा दो, इस वीडियो को पहुंचा दो जो भी Enrollment का वेट कर रहे हैं, Result, Result का वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों मैंने आपको सबसे पहले ये अपडेट दिया है और आपकी ये जिम्मेवारी बनती है कि आप ये सारे कैंडिडेट तक शेयर कर दें। और अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपको चैनल पे भी रहना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना है ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो को आप लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, और अगर आपका फिर से ये Remedical होने जा रहा है तो दोस्तों आपको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेसन और I wish कि आपका सिलेक्शन इस बार Airforce में हो जाए और डेफिनेटली आप जो है एयरमैन बन जाओ। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आपको अपडेट देना था। बाकी आप Telegram join कर लेना, एट द रेट लगा के, एट द रेट लगा के डिफेंस इन्फोज आप सर्च करना तो आपको वहाँ से दोस्तों ये वाला जो पीडीएफ है, ये वाला जो इमेज है वो आपको मिल जाएगा और डेफिनेटली आप इसको पूरा पढ़ लेना। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.